नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Shukla आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानकारी देंगे कि आप UPI के माध्यम से यानी गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम, अमेजन पे आज जो भी प्लेटफॉर्म्स हैं इनके माध्यम से आप एक फाइनेंशियल ईयर में यानी एक वित्तीय वर्ष में अपने सेविंग अकाउंट यानी बचत खाते से कितने रुपए आप सेंड कर सकते हैं यानी भेज सकते हैं और कितने रुपए आप रिसीव कर सकते हैं, इनकम टैक्स के द्वारा क्या लिमिट्स बनाई गई हैं ताकि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस ना आए, आपके ऊपर पेनाल्टी व चार्जेस ना लगाए जाएँ। क्योंकि आज के समय में हर व्यक्ति, चाहे वो छोटे से छोटा काम हो या बड़े से बड़ा काम हो, वो UPI के माध्यम से कर रहा है। और सरकार भी चाहती है पूरी तरह से कि आपको कैशलेस कर दे। सरकार चाहती है कि आप कम से कम ट्रांजैक्शन कैश में करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप डिजिटल ट्रांजैक्शन करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप लेन देन UPI के माध्यम से करिए, नेट बैंकिंग के माध्यम से करिए, चेक के माध्यम से करिए, नेफ्ट आरटीजीएस के माध्यम से करिए, लेकिन कैश से ना करिए। तो सरकार इसमें काफ़ी ज़्यादा सफल भी रही है। नोटबंदी के बाद से, उसके बाद जब कोविड काल आया तो उसके बाद से देखा गया है कि जो डिजिटल ट्रांजैक्शन है उनमें बहुत तेज़ी से उछाल आया है। यानी जो डिजिटल ट्रांजैक्शन के यूजर हैं, जो उपयोगकर्ता हैं, उनमें तेज़ी से बढ़ोतरी हो रही है। और आज के समय में दोस्तों बहुत बड़ी संख्या में डिजिटल लेन देन हो रहे हैं UPI के माध्यम से। लोग छोटे से छोटा काम भी अपना UPI से निपटा लेते हैं और बड़े से बड़ा काम भी लोग UPI के माध्यम से निपटा लेते हैं। यानी अब जेब में पैसे ले करके चलने की आवश्यकता नहीं है। आपके पास अपना मोबाइल फ़ोन है तो आप देखेंगे कि चाय वाला भी स्कैनर लगा रखा है, समोसे वाला भी स्कैनर लगा रखा है। आप पाँच रुपए की चाय पियेंगे तो आप उनके स्कैनर पर UPI के माध्यम से पे कर दीजिए। तो कुल मिलाकर के ज़िंदगी बहुत आसान हो चुकी है। अब आपको पैसे लेकर के चलने की आवश्यकता नहीं है, तो लूटपाट की भी खतरा यहाँ पर नहीं है कि आपके साथ लूटपाट हो जाएगी, चूंकि पैसे लेके ही नहीं चलना है। आपके पास आपका मोबाइल फ़ोन है तो आप वहीं से पे कर देंगे, आप कोई भी सामान खरीदिए। और सरकार भी यही चाहती है कि आप जितने ट्रांजैक्शन ऑनलाइन मोड से करेंगे तो सारा का सारा काम ट्रांसपेरेंसी में रहेगा, एक नंबर में रहेगा। क्योंकि जितने भी कर चोरी होती हैं, टैक्स चोरी होती है, या फिर जो भी दो नंबर के काम होते हैं वो कैश में ही होते हैं। तो सरकार चाहती है कि आप सारे ट्रांजैक्शन कैश में ना करके आप डिजिटल ट्रांजैक्शन करिए, UPI से लेन देन करिए। अब लोग UPI से लेन देन तो करने लगे, लेकिन यहाँ पर लोग एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, जिससे लोगों को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस आ रहा है और उनके ऊपर पेनाल्टीज इंपोज की जा रही हैं। तो आखिर इनकम टैक्स के द्वारा कोई तो लिमिट बनाई गई होगी कि आप बचत खाते से अपने एक साल में कितना रुपया किसी को भेज सकते हैं UPI के माध्यम से, कितने रुपए आप रिसीव कर सकते हैं, ताकि आपको नोटिस ना आए। तो इस वीडियो में हम आपको इसी विषय पर जानकारी देने वाले हैं कि आखिर आप अपने सेविंग अकाउंट यानी बचत खाते से एक फाइनेंशियल ईयर यानी एक वित्तीय वर्ष में कितने रुपए आप सेंड कर सकते हैं, कितने रिसीव कर सकते हैं, ताकि आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस ना आए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें, आपको पूरी जानकारी दें उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए कि आपका जो सेविंग अकाउंट यानी बचत खाता होता है वो आपके पर्सनल यूज के लिए होता है। जी हाँ, आपके जो व्यक्तिगत ट्रांजैक्शन होते हैं उसके लिए आपका सेविंग अकाउंट होता है, यानी जो बचत खाता होता है। आपको एक रुपए का भी अपना बिजनेस का ट्रांजैक्शन अपने सेविंग अकाउंट में नहीं करना होता है। ऐसी जानकारी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पहले ही आप लोगों को बता चुका है, बार-बार अवेयर करता रहता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कि आपको अपने बिजनेस के ट्रांजैक्शन अपने सेविंग अकाउंट में नहीं करना है। अब अगर आप अपने बिजनेस के ट्रांजैक्शन अपने सेविंग अकाउंट में करेंगे तो हम आपके जो भी ट्रांजैक्शन सेविंग अकाउंट के हैं उनको हम आपकी इनकम मान लेंगे। होता क्या है, लोग छोटी सी दुकान खोल करके बैठे, अब गलती क्या कर रहे हैं लोग कि चाहे वो चाय वाला हो, समोसे वाला हो, चाट वाला हो, गोलगप्पे वाला हो, इन सभी लोगों ने अपने अपने सेविंग अकाउंट के बार कोड को लगा रखा है कि आप अगर हमारे गोलगप्पे खाते हैं या समोसे खाते हैं तो आप हमारे इस खाते में पैसा UPI के माध्यम से डाल सकते हैं। अब होता क्या है, मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति है जो दिन में चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये पर डे UPI के माध्यम से अपने सेविंग अकाउंट में ले रहा है। अब आप इसे सोच करके देखिए कि कोई व्यक्ति चार पाँच हज़ार रुपये अगर अपने UPI के माध्यम से अपने बचत खाते में पर डे ले रहा है तो महीने का उसका डेढ़ लाख रुपए, दो लाख रुपए हो जा रहा है उसके सेविंग अकाउंट में। तो अगर हम साल की यहाँ पर बात करें तो ये 18 से 20 लाख रुपए उसके सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट हो जा रहा है, यानी चला जा रहा। और अगर उसके सेविंग अकाउंट में ये पैसा जा रहा है 18-20 लाख, मैं तो ये मानता हूं कि 10 लाख से ऊपर अगर पैसा आपके सेविंग अकाउंट में जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आप उस पैसे को, अब चूंकि आपने सामान बेचा उसके बदले में आपके सेविंग अकाउंट में पैसा आ गया है, अब आपको सामान लाना, ये पूरी की पूरी आपकी इनकम तो है नहीं, ये पूरा पैसा आपकी इनकम तो नहीं है ना, आपको इसमें से कुछ हिस्सा बचा होगा, बाकी का आपको सामान खरीदना है, अगले दिन फिर सामान लाना है, मैदा खरीदना है, आपको तेल खरीदना है, आलू खरीदना है, तभी तो आप समोसे बनाएंगे। ये सारी सामान आप फिर जाएंगे किसी दुकान पर, वहां से खरीदेंगे और उनको आप फिर UPI के माध्यम से वो पैसा पे कर देंगे, या फिर आप बैंक जाएंगे वहां से कैश विड्रॉल करेंगे, उसके बाद वो पैसा आप पे करेंगे। तो अगर आपने 10 लाख रुपए UPI के माध्यम से एक साल में ले लिया है तो इसका मतलब यह है कि ये लगभग 20 लाख रुपए का टर्नओवर हो जाएगा आपके सेविंग अकाउंट का। आपने लिया है उसके बाद आप निकालेंगे या किसी को सेंड करेंगे, तो ये लगभग 20 लाख रुपए के आपके ट्रांजैक्शन हो गए और ये आपके बिजनेस के ट्रांजैक्शन है। अब 20 लाख रुपए के आपके ट्रांजैक्शन हो गए आपके सेविंग अकाउंट में, और आपको आपकी इनकम तो बहुत कम है, इनकम तो उसमें मुश्किल से, अब अगर 20 लाख रुपए आपने टर्नओवर किया है, 10 लाख रुपए आपके सेविंग अकाउंट में आए हैं, तो उसमें मुश्किल से आपके 2 से 3 लाख रुपए ही आपकी इनकम होगी, बाकी 6 से 7-8 लाख रुपए तो आपकी लागत होगी। अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कहता है कि आपने जो पैसा अपने सेविंग अकाउंट में UPI के माध्यम से लिया है उसे फिर हम आपकी इनकम को मान लेंगे। तो कहने का तात्पर्य यह है, अगर आप पैसा अपने सेविंग अकाउंट में बिजनेस को ले रहे हैं और इधर इन, आप कह रहे हैं कि मेरी इनकम 2 से 3 लाख रुपए है, उधर आपके खाते का जो टर्नओवर है वो 20 लाख रुपए का है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कहता है कि फिर आप आईटीआर फाइल क्यों नहीं करते हैं, आप जिस टैक्स स्लैब में आ रहे हैं आप उसका टैक्स पे क्यों नहीं करते हैं, जबकि एक्चुअल में आपकी इनकम 2-3 लाख रुपए है और आपके खाते का जो टर्नओवर है वो 20 लाख 25 लाख रुपए वार्षिक हो रहा है। तो ऐसे में आपके सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। तो अगर हम बात करें कि इनकम टैक्स के द्वारा क्या लिमिट बनाई गई है UPI के लेन देन को लेकर के कि आप कितना ले सकते हैं और कितना सेंड कर सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में, तो दोस्तों यहां पर हम आपको बताना चाहते हैं इनकम टैक्स के द्वारा कोई भी लिमिट्स नहीं बनाई गई है।
ऐसा कहीं भी इनकम टैक्स ने नहीं लिखा है, ना ही आरबीआई ने लिखा है, ना ही भारत सरकार के द्वारा बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति अपने बचत खाते में UPI के माध्यम से एक वित्तीय वर्ष में कितना पैसा ले सकता है और कितना दे सकता है, ताकि उसे नोटिस ना आए। लेकिन दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि यहां पर अगर आप 10 लाख रुपए की लिमिट को क्रॉस करते हैं एक वित्तीय वर्ष में किसी से पैसा रिसीव करने में, तो फिर आपको नोटिस आ सकता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का, क्योंकि आप आईटीआर फाइल नहीं कर रहे हैं, आप 10 लाख 12 लाख रुपए एक वित्तीय वर्ष में अपने सेविंग अकाउंट में ले रहे हैं, उसके बाद उसे वापस भी सेंड कर रहे हैं। ट्रांजैक्शन की लिमिट आपकी 20 से 25 लाख चली जा रही है, यानी हाई वैल्यू के ट्रांजैक्शन हो रहे हैं आपके अकाउंट में, और उसके बाद आप आईटीआर भी फाइल नहीं कर रहे हैं, आप टैक्स भी पे नहीं कर रहे हैं, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको नोटिस भेज सकता है, आपसे जवाब मांग सकता है कि ये पैसा आपके पास कहाँ से आ रहा है, आप ये पैसा कहाँ ले जा रहे हैं और इसका आप टैक्स भी नहीं दे रहे हैं, आप टैक्स चोरी कर रहे हैं, आपकी इनकम ज़्यादा है, तो फिर वहाँ पर आपके सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। तो मेरा ये मानना है कि अगर आपकी जो सेविंग अकाउंट की लिमिट्स हैं, अगर आप 10 लाख रुपए से ज़्यादा एक वित्तीय वर्ष में पैसा रिसीव कर लेते हैं तो फिर वहां पर आपको दिक्कत हो सकती है। और वही सेम चीज़ है आ, सेंड करने में कि अगर आप एक वित्तीय वर्ष में 10 लाख रुपए से ज़्यादा किसी को UPI के माध्यम से सेंड कर देते हैं, वो चाहे आप 10 बार में करें, 20 बार में करें, सौ सौ बार में करें, लेकिन अगर आप 10 लाख रुपए से ज़्यादा एक वित्तीय वर्ष में किसी को सेंड कर देते हैं तो फिर दोस्तों आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नोटिस भेज सकता है, आपसे जवाब मांग सकता है और आपके ऊपर पेनाल्टीज लगा सकता है अगर आप उसे एक्सप्लेन नहीं कर पाए। तो फिर दोस्तों यहाँ पर आपके सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तो इसलिए हमारा ये मानना है और ज़्यादातर ऐसा देखा भी गया है कि जिनके भी ट्रांजैक्शन 20 लाख रुपए तक हो जा रहे हैं उनको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिस आ रहा है। तो हालांकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहीं भी ये नहीं दर्शाया है कि आपको कितने रुपए सेंड करना है और कितने रिसीव करना है, लेकिन हमारी आपको राय है कि अगर आपकी लिमिट 10 लाख रुपए हो जाती है रिसीव करने में और 10 लाख रुपए आप सेंड कर देते हैं तो फिर आपको नोटिस आ सकता है। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको एक सेल्फ करंट अकाउंट ओपन करा लेना चाहिए। आपको एक रुपए का भी ट्रांजेक्शन अपने बिजनेस के नहीं करना है अपने सेविंग अकाउंट में। आपको अपने बिजनेस के ट्रांजैक्शन बिजनेस के लिए करंट अकाउंट होता है, तो आप एक करंट अकाउंट को ओपन नहीं करा लेते, आप एक करंट अकाउंट ओपन करवा लीजिए, आपके पैन कार्ड आधार कार्ड पर आपका करंट अकाउंट ओपन हो जाएगा और उसकी लिमिट्स बहुत अधिक होती हैं, वो आपके बिजनेस के लिए होता है, तो आप उसको यूज करिए UPI में, उसका बारकोड लगवाइए और उसके बाद फिर आप यूज करिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आप लोग अपने बचत खाते में बिजनेस के ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो ये गलती आप बंद कर दीजिए, वरना आप बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। तो दोस्तों इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के द्वारा कोई लिमिट तो नहीं बनाई गई है, लेकिन यह है कि अगर आप 10 लाख रुपए ले लेते हैं और 10 लाख रुपए आप किसी को सेंड कर देते हैं, उस दशा में आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस आ सकता है, इसे आप मान करके चलिए। बाकी देश बहुत बड़ा है, आबादी बहुत अधिक है, इनकम टैक्स के जो ऑफिसर हैं वो लिमिटेड हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये नोटिस आपको अगले 8 सालों में कभी भी आ सकता है। ऐसा नहीं कि आज आपने लिमिट को ब्रीच किया है तो कल आपको नोटिस आएगा, ऐसा नहीं। अगले 8 सालों में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको कभी भी नोटिस भेज सकता है और आपसे जवाब मांग सकता है। अब मान लीजिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट 2030 में आपको नोटिस भेजता है और आपसे पूछता है कि आप 2024 में अपने सेविंग अकाउंट में 25 लाख रुपए के ट्रांजैक्शन किए थे UPI के माध्यम से, तो उसका जवाब दीजिए, पैसा आपको कहाँ से मिला था और ये पैसा आपने कहाँ सेंड किया था, तो उसका आप जवाब नहीं दे पाएंगे। अगर आप एक्सप्लेन नहीं कर पाए तो फिर बहुत ही हैवी पेनल्टीज लगेंगी आपके ऊपर। तो इसलिए दोस्तों ये काम बंद कर दीजिए, बिजनेस के ट्रांजैक्शन अपने सेविंग अकाउंट में लेना बंद करिए। नाते रिश्तेदारी लोगों के जो ट्रांजैक्शन होते हैं उनको भी बंद करिए। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है 1 लाख रुपए उनसे कैश ले लिया, उनका पैसा सेंड कर दिया, फिर उन्होंने आपको सेंड कर दिया, आपने उनसे कैश ले लिया। ये सारे काम बंद कर दीजिए दोस्तों। जिस दिन आप पकड़े गए बहुत बड़ी मुसीबत में आप फंस जाएंगे। ये मनी ट्रांसफ़र का मैंने देखा बहुत सारे लोग काम करते हैं कि बच रहा वहाँ पर 2 रुपये, 5 रुपये, 10 रुपये और पैसा वो सेंड कर रहे हैं 1-1 लाख रुपए अपने UPI के माध्यम से। दोस्तों बिल्कुल बंद कर दीजिए। जिस दिन इनकम टैक्स की नज़र आपके ऊपर पड़ी, आपके ऊपर बहुत हैवी पेनाल्टी लगेंगी। तो अभी आपको लग रहा है कि आसान है, आसानी से हो रहा, कोई दिक्कत नहीं है, आप पैसे उससे कमा पा रहे हैं, लेकिन ये काम दोस्तों बंद कर दीजिए, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट अब आप बच नहीं पाएंगे। सारा सिस्टम सेंट्रलाइज है, आपका पैन आधार से लिंक है, आपका आधार आपके मोबाइल नंबर से लिंक है। आप कहीं से कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे निश्चित रूप से आप पकड़े जाएंगे, बचेंगे नहीं। तो यह गलती करना आप बंद कर दीजिए और अपने जो पर्सनल ट्रांजैक्शन हैं सिर्फ और सिर्फ वो आप अपने बचत खाते से करिए। आपके बिजनेस के जो भी ट्रांजैक्शन हो आप करेंट अकाउंट खुलवा करके करिए, तभी आप बचेंगे, अन्यथा आप बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगे। दोस्तों आशा करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।